नमस्कार, मैं Basanti Sahu मॉम्स किचन में आपका स्वागत करती हूँ।
आज हम सीखेंगे मालपुआ कैसे बनाते हैं। मालपुआ बनाने के लिए हमें इन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी। सबसे पहले गुड़ को लेंगे और टुकड़ा करके एक गिलास पानी में घोल देंगे और इसमें एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर और एक बड़ा चम्मच लगभग सौंफ और आधा नारियल किसा हुआ। आपके पास जितना भी उपलब्ध हो नारियल ले सकते हैं। और इस प्रकार से इसे मिक्स करने के बाद इसमें एक कप लगभग गेहूं आटा डालेंगे और इसे इस प्रकार से फेंट लेंगे। और थोड़ा सा कंसिस्टेंसी मोटा लग रहा है, थोड़ा सा और पानी डाल के इसे घोल इस प्रकार से बना लिए हैं। बेटर हमारा एकदम सही रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रहना चाहिए। इस प्रकार से हमें बेटर तैयार कर लेना है। और चलिए कढ़ाई में घी डाल दिए हैं। मार्गशीर्ष के बृहस्पति को लक्ष्मी का पूजा करते हैं, उसके लिए मालपुए का भोग लगता है। लक्ष्मी जी को बहुत ही प्रिय है मालपुआ, तो इसलिए इसको बनाते हैं और लक्ष्मी जी में भोग लगाते हैं। तो इस प्रकार से इसको आराम से डाल देंगे और डालने के बाद थोड़ा सा फूलता है, फिर इसको पलट देंगे और पलट के गोल्डन ब्राउन होते तक इसे पका लेंगे। इस प्रकार से मालपुआ बनाएंगे। अब इसे हो गया, निकाल लेते हैं। और चलिए दूसरा बार और फिर डाल देते हैं। कोई डरने की बात नहीं है, आराम से डालिए एक चम्मच बेटर लेकर और ये धीरे धीरे ऊपर आने लग जाएगा और थोड़ा सा घी इसके ऊपर में और डाल देंगे तो ये अच्छी तरह से फूल जाएगा। अब इसे चिमटे के सहायता से पलट लेंगे और पलट के दो तीन बार गोल्डन ब्राउन होते तक दोनों तरफ को पका लेंगे। इस प्रकार से मालपुआ बनाए बहुत ही स्वादिष्ट भी लगता है और लक्ष्मी जी को भी बहुत प्रिय है। तो चलिए एक बार और बताते हैं। घोल लेके धीरे से डाल देंगे और पलट के दोनों तरफ को गोल्डन ब्राउन होते तक मालपुए को पका लेना है और घी झड़ने के लिए थोड़ा देर जाली में ऐसे रखना है। और इस प्रकार से मालपुए बनाएं, खाएं और भोग लगाएं लक्ष्मी जी को। और यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो अपने दोस्तों में शेयर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं मालपुआ कैसे लगा। मैं बहुत ही यूनिक और इजी रेसिपी लेकर आती हूँ और यदि मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने के लिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी लेकर आऊँ तो सबसे पहले आपको मिले।